Good morning. आज है पंद्रह अगस्त और पंद्रह अगस्त की सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज हम बैठे हैं अपने आ, आर्मी से रिटायर्ड पापा के साथ और आज का जो हमारा एपिसोड है ये पंद्रह अगस्त को लेके, ये बहुत स्पेशल होने वाला है क्योंकि आ, पापा ने अपनी जर्नी में जो जो एक्सपीरियंसेस खुद गेन किए हैं वो हम लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। पापा पहले तो जय हिंद।
जय हिंद।
तो पापा ऐसे कौन से एक्सपीरियंसेस हैं जो आपको लगता है कि हम यूथ को पता होने चाहिए जो आपने अपने ड्यूटी के टाइम के ऊपर एक्सपीरियंस किए हो?
हम्म। सबसे पहला एक्सपीरियंस हमारा है कि जब हम अपने ट्रेनिंग करने के बाद जबलपुर ट्रेनिंग सेंटर से ट्रेनिंग पासिंग आउट होने के बाद सीधा हम लोग मिजोरम में गए।
ठीक है।
मिजोरम स्टेट में उस टाइम पे इंटेलिजेंस उग्रवाद बहुत जोर से था।
हम्म।
वहाँ हमने प्रैक्टिकल जंगलों में और बांग्लादेश बॉर्डर के अंदर जाके उग्रवादियों को पकड़ा।
अच्छा, तो आप कौन सी रेजिमेंट में थे पापा?
हम्म। हम जम्मू एंड कश्मीर रेजिमेंट में थे, जायकरे।
जैक राइफल्स। ठीक है।
तो हम लोग बांग्लादेश बॉर्डर के किनारे एक गांव पड़ता है साईपुई।
साईपुई।
साईपुई, उसमें एक नदी थी छोटी सी, सजाई लुई।
जी।
सजाई लुई के उस तरफ बांग्लादेश है, इस तरफ इंडिया है। हम लोग बिल्कुल उसके बॉर्डर के किनारे छोटा सा गांव था अंडर मनी का,
ठीक है।
वहाँ हम लोग ने रहे पले।
जैसे अमृतसर के अंदर अटारी बॉर्डर है, मतलब उस तरफ पाकिस्तान है और इस तरफ इंडिया है।
हाँ हाँ, आ, पाकिस्तान है, इधर इंडिया है। वहाँ बांग्लादेश, नदी के उस तरफ बांग्लादेश है,
जी।
इधर जो है इंडिया है, बीच में नदी चलती है।
इंडिया है।
वहाँ जो उग्रवाद उग्रवादी थे वो क्या करते थे, इंडिया में वारदात करके पाकिस्तान उसमें बांग्लादेश में घुस जाते थे।
अच्छा।
क्यों, वहाँ तारबंदी नहीं थी, सिर्फ नदी नदी थी, आने जाने का रास्ता उनके लिए आसान था।
ओ, तो ये तो बहुत रिस्की।
तो हम लोग वहाँ बिल्कुल किनारे पे गांव में रह के उग्रवादियों के साथ
और ये कौन से ईयर की बात है?
ये एटी वन एटी टू की
इक्यासी बयासी की।
टू की
तब अच्छा बांग्लादेश हो चुका था तब।
हाँ, बांग्लादेश तो सेवेंटी वन में हो गया, सेवेंटी वन में।
तब तो बांग्लादेश इकहत्तर में हो गया था, दस साल हो गए थे। तो मतलब बांग्लादेश को आ, हम लोगों ने पाकिस्तान से आज़ादी करवाई और फिर भी वहाँ के लोग हम लोगों को रिटेलिएट करते थे।
हाँ, नहीं नहीं वो नहीं करते थे, मगर जो मिजो लोग थे ना मिजोरम के, वो करते थे।
हाँ जी।
उस टाइम पे लाल डिंगा उनका कमांडर था।
जी।
जैसे अभी अपने पंजाब में चल रहा था टेररिज्म, वहाँ जैसे श्रीनगर में हिजबुल मुजाहिदीन और कौन कौन से,
जी। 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 जी।
वैसे ही लाल डिंगा था। बाद में वो जब शांति हुई वहाँ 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 का वहाँ चीफ मिनिस्टर बना, first chief minister of Mizoram
हाँ जी। अच्छा, Mizoram, ठीक है।
Lal Denga.
लाल डिंगा जी, ठीक है।
हम्म
तो आपको लगता है पापा अ, कि ये जितने भी रॉइड्स वगैरह होते हैं, तो ये अपना जो चिकन नेक असम वगैरह का जो हमारा एरिया है, जो भी रॉइड्स वगैरह चल रहे हैं, ये उ, उ, उस टाइम से रिलेटेड है कुछ?
हम्म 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 हाँ, उस टाइम से भी।
तो क्या है, मतलब आपको क्या लगता है कि मतलब ये इतना जो ब्लड शेड हो रहा है?
नहीं नहीं, अभी मिजोरम में तो शांति है। मिजोरम तो एक सेफ एक मिजोरम तो एक सेफ स्टेट बन गया।
मिजोरम में तो शांति है, लेकिन अगर मणिपुर के अंदर अगर देखा जाए तो?
मणिपुर और उसमें मॉरिशस वाले आ गए ना, जैसे कौन से मुसलमान वो रोलिंगा रोलिंगा वो घुस के घुसपैठिए ज़्यादा हैं उसमें।
जी। रोलिंगा।
वो जो जो असली कास्ट है वहाँ की, मणिपुर की, उसको
जी। जी। एस टी के अंदर गवर्नमेंट ने कर दिया तो वो रिटेलिएट कर रहे हैं कि इनको एस टी में क्यों किया है।
हाँ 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 इसमें कर
तो वो तो इमिग्रेंट्स है, तो इमिग्रेंट्स को तो कोई दिक्कत होनी ही नहीं चाहिए वैसे भी।
हम्म नहीं नहीं, वो जो जो बाहर वाले हैं वो आके कर रहे हैं ना, ये लोग उनके ऊपर कर रहे हैं कि बाहर से आके घुसपैठिए हमारे हमारे स्टेट में आके
हम्म। जी। रूल कैसे कर सकते हैं, मतलब मेजोरिटी मेजोरिटी कैसे बन सकते हैं?
व्यवहार का गलत व्यवहार कर रहे हैं, मेजोरिटी बना रहे हैं,
समझ गया, समझ गया।
इसलिए मणिपुर में ये दंगा हुआ है।
जी। पापा अ, सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आपने आर्मी एज अ अपने लाइफ के अंदर, करियर के अंदर क्यों चूज़ करी?
हम्म।
आपको क्या मोटिवेशन मिली जो आपने आर्मी ज्वाइन करी, और आपने आर्मी कब ज्वाइन करी और कितने टाइम के लिए ज्वाइन करी?
मैंने नाइनटीन एटी में अप्रैल में ज्वाइन किया था और नाइनटीन नाइन्टी सेवन में मैंने रिजाइन कर दिया।
नाइनटीन नाइंटी सेवन में।
सेवन
अच्छा, सेवनटीन इयर्स।
मैंने हाँ, सेवेंटी ईयर फाइव मंथ कुछ हम्म हम्म सर्विस की।
जी आपने सर्विस करी है।
उसके बाद हम लोग बंगाल में चले गए। बंगाल में हम लोग बंगाल से एक साल रहे, उसके बाद हम नॉर्थ सिक्किम में चले।
ठीक है।
नॉर्थ सिक्किम में क्या था कि वहाँ असम राइफल की एक ही कंपनी रहती थी,
अच्छा।
गैंगटोक से आगे एक ही कंपनी रहती थी। वहाँ क्या था, चाइना के बकरवाल भी इंडिया के बकरवाल भी वहाँ आपस में मिलते थे और भेड़ बकरी चराते थे। बॉर्डर बिल्कुल ऐसे ही अनसेफ था।
ओपन था। ठीक है।
तो जब नाइनटीन एटी सिक्स एटी सेवन में चाइना ने कुछ हरकत किया ना अरुणाचल में, नेफा में, तो उसके बाद में इंडियन आर्मी के, इंडियन गवर्नमेंट के कान खुले।
जी जी जी।
वहाँ का तब कांग्रेस की सरकार थी, इनके कान खुले कि ये हरकत कर रहे हैं।
हम्म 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 हम्म।
तो फिर हमारा ब्रिगेड जो फर्स्ट ब्रिगेड हंड्रेड ब्रिगेड में हम नौकरी कर रहे थे सिलीगुड़ी में, सेवक रोड पे, वहाँ हमारे ब्रिगेड को टास्क मिला कि आप नॉर्थ सिक्किम में कूच करो।
ठीक है जी। अच्छा।
तो हमने नॉर्थ सिक्किम में कूच किया।
जी।
नॉर्थ सिक्किम में चुंगथांग जगह पड़ती है, वहाँ तक रोड था, उसके आगे कोई रोड नहीं था।
अच्छा। जी।
वो क्या था, एक जिगजाग ट्रैक था, सिंगल ट्रैक, आदमी पैदल चल सकता था।
समझ गया। वैसे गाड़ी वाड़ी नहीं जा सकती थी या
और गाड़ी फाड़ी कोई नहीं, स्कूटर नहीं, कोई कुछ नहीं, आगे जाना है।
ट्रैक करके आप लोगों को आगे जाना था?
तो हम लोग क्या करते थे, पहले हमने चुंगथांग से पहुंचे थांगू, थांगू में कैंप लगाया।
ठीक है। जी जी
वहाँ से फिर आप लुकरिब में पहुँचे, लुकरिब से आगे पहुँचते पहुँचते हम लोग लास्ट बॉर्डर पे पहुँच गए।
जी। अच्छा।
वहाँ हम लोगों ने पहले क्या करना, जहाँ तक गाड़ी आती थी वहाँ तक सामान आना, वहाँ पीठ पे उठा के सुबह जाना, पीठ पे उठाना और हमने ऊपर
जी। वहाँ पे सप्लाई देना।
पहुँच पहुँचाना बेस पे।
जी जी।
वहाँ बल्ली पहुँचानी, बल्ली का बैंकर बनना, बिल्डिंग बननी, सी जी आई सीट पहुँचानी।
ओ। जी
वो पोर्टर का काम भी हम लोग आर्मी वाले करते, साथ में पोर्टर भी थे, मगर हम हमारे को भी टास्क मिलता था भी जल्दी से जल्दी हम लोग पहुंच जाए।
जी। पहुंच जाए वहाँ पे।
फिर बाद में इंजीनियर आ गई, इंजीनियर ने आगे डोजर से थोड़ा रास्ता बनाना शुरू किया।
तो पापा। हाँ हाँ। जी। अच्छा।
आस्ता आस्ता करते वन टन गाड़ी ऊपर जानी शुरू हुई, फिर शक्तिमान जानी शुरू हुई,
जी। शक्तिमान कौन सी हुई?
शक्तिमान थ्री टन बोलते हैं, फिर वो ऊपर जानी शुरू हुई।
थ्री टन वाली। ठीक है।
फिर आस्ते आस्ते ऊपर कैंप पहुंचना शुरू हो गया पीढ़ी। फिर हमने चाइना बॉर्डर के बिल्कुल बॉर्डर के ऊपर हमने
जी।
स्टील का डिफेंस पीढ़ी वो तैयार कर, बिल्डिंगें तैयार हो गई, इंजीनियर साथ में, इंडियन आर्मी साथ में, बहुत ही ज़्यादा
जी। अच्छा। जी। जी।
हार्ड वर्क किया वहाँ।
जी जी।
आज चले जो वहाँ टैंक भी हैं इस टाइम पे, वहाँ टैंक भी पहुँच गया।
मतलब उस उस टाइम बहुत ज़्यादा वो थी, दिक्कतें थी।
हाँ, दिक्कतें थी।
और
आज तो ग्रिफ के अंडर दे दिया ना, रोड संगठन फोर्स के पास दे दिया रोड।
जी। जी। जी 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 जी।
वो रोड ऊपर तक अभी टैंक भी बी एम पी टैंक और सेवेंटी, हाँ बी आर ओ को दे दिया।
B R O. B R O. ठीक है ठीक है।
बी आर ओ ने बॉर्डर तक जो है ना अभी रोड तैयार किया।
हाँ जी। रोड तार के बाद, ठीक है।
वहाँ एक चुंगथांग जगह है ना,
जी।
वहाँ जब बाबा नानक थे, बाबा नानक जी वहाँ गए, उन्होंने ऑल वर्ल्ड का पथ यात्रा की थी।
जी। जी। जी।
वो वहाँ से सिक्किम से निकलते हुए वहाँ चाइना में गए।
जी।
वहाँ चुंगथांग जगह का नाम आज ब्रिगेड हेडक्वार्टर है, वहाँ पूरा ब्रिगेड डिप्लाई हो रखा है।
Okay.
One one two brigade वहाँ डिप्लाई हो रखा है चुंगथांग में।
ठीक है। चुंगतांग।
वहाँ बिल्डिंगें बन गई, सारा कुछ बन गया। वहाँ बाबा नानक जब गए ना तो उस टाइम पे तिब्बतियन लोग रहते थे वहाँ, लांबा लोग।
जी। ठीक है।
तो वहाँ एक राक्षस बुद्धि थी जिसका नाम था प्रभु राक्षस।
प्रभु राक्षस।
उन्होंने क्या किया, जब बाबा नानक वहाँ बैठ गए जाके, तो उन्होंने ऊपर से बहुत बड़ा पत्थर जो है ना, पहाड़ जैसा पत्थर बाबा नानक के ऊपर फेंका है।
जी। नानक वगैरह। जी।
वो पत्थर आके बाबा नानक के पाँव के पास आके मोम बन गया,
अच्छा।
रुक गया। वहाँ बाबा नानक की जो खड़ावें थी वो अभी भी पत्थर के नीचे हैं।
अच्छा।
हम्म और बाबा नानक ने जब मोम बन गया, उन्होंने वहाँ फुट लगाया हुआ है।
जी।
वो फुट में एक चरामत पानी रहता है। एक आदमी वो चरामत लेके जाएगा, पूरा घूम के पत्थर का प्रदक्षिण करके आएगा, तो फिर एक चरामत वहाँ पानी हो जाता है।
जी।
ज़्यादा पानी नहीं रहता उसमें, एक चम्मच पानी,
एक चम्मच मतलब एक, मतलब वो क्या कहते हैं उसको, चुल्लू भर पानी।
चुल्लू पर पानी। वहाँ गुरुद्वारा बनाया गया है, आर्मी वालों ने गुरुद्वारा बनाया वहाँ चुंगथांग जगह में।
वाह जी वाह।
वहाँ बाबा नानक ने जो तिब्बतियन था उसका भी साथ में टेम्पल बना हुआ है।
जी।
वो उन्होंने बाबा नानक को बोला जहाँ चावल नहीं होते हैं, उन्होंने बोला एक मुट्ठी चावल लेके आओ।
जी। जी।
वहाँ गुरुद्वारे के साथ ही एक खेत है, बाबा नानक ने ऐसे करके चावल मुट्ठी डाले थे।
जी।
वहाँ अभी भी चले जाओ, जब धान चावल का टाइम होता है ऑटोमेटिक उस खेत में चावल उगती है, कोई उसमें बीज डालने की जरूरत नहीं है,
अच्छा, बीज वगैरह नहीं डालना, मतलब जीरी जीरी की हमें कुछ भी वो करने की जरूरत नहीं है वहाँ पे, ऑटोमेटिकली।
जरूरत नहीं है। ऑटोमेटिक जब धान का टाइम होगा, चावल का टाइम होगा, अपने आप चावल उगेंगे, चावल पकेंगे, उसका प्रसाद वगैरह बनाएंगे।
जी। वाह जी वाह।
वहाँ वो तिब्बतियन का भी टेम्पल बना हुआ है। वहाँ बाबा नानक ने एक जो हाथ में पकड़ी थी ना गोटी, वो गाड़ दी थी, उसका पेड़ बना हुआ अभी भी जाके देख सकते हैं।
जी जी।
वो पेड़ की शाखें ऊपर नहीं जाती, वो खूंटी की तरह नीचे ही रहती है।
अच्छा। ओ।
फिर बाबा नानक जी वहाँ से चाइना गए हैं।
जी
चाइना में जहाँ तीस्ता नदी निकलती है, वहाँ हमारी आर्मी वालों ने गुरुद्वारा वहीं भी बनवाया है।
जी।
सी जी आई सीटों का सेट बना के वहाँ गुरुद्वारा बनाया।
अच्छा। हम्म हम्म।
वो तीस्ता नदी की झील है ना जो, उधर से तीस्ता नदी निकलती है, जो नीचे जाके बंगाल की खाड़ी में जाके मिलती है, बहुत बड़ी, नीचे आके बहुत विराट रूप ले लेती है बंगाल में आके नदी, तीस्ता नदी बोलते हैं।
जी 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 जी
तो वहाँ मर्दाना जी बालाजी जब सिक्किम में क्या होता है, आइस गिरती है, जब माइनस डिग्री टेम्परेचर चला जाता है, वो पानी झरने पूरे जम जाते हैं, पानी नहीं नजर आता है।
जी जी। हम्म।
तो वो झील भी जम गई थी।
समझ गया।
तो बाबा नानक मर्दाना जी को प्यास लगा तो उन्होंने बोला, बाबा जी आ, हर जगह में आइस नज़र आ रही है, पानी तो है नहीं, पानी पीने का दिल कर रहा है।
हम्म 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 हम्म, हम्म,
तो बाबा नानक ने बैठ के वो झील के ऊपर ऐसे हाथ से किया था।
जी
अभी भी चले जाओ, बाकी पूरी झील में आइस जम जाएगी, जहाँ बाबा नानक का हाथ लगा हुआ वहाँ आइस नहीं जमती, वहाँ पानी नजर आता है।
जी। वाह
वो उस जगह में आर्मी अब पहुंची, आर्मी ने वहाँ गुरुद्वारा तैयार किया।
वाह।
बाबे नानक के उस झील का नाम रखा है गुरदम्बा झील,
ये इंडिया में चाइना में?
इंडिया में इंडिया में।
इंडिया में है।
उसके बाद आगे जो पहाड़ पड़ जाता है, उसके बाद वो चाइना शुरू होता है।
चाइना शुरू हो जाता है।
वहाँ हेमा गैप है, हेमा गैप के बीच में भी वो पहाड़ी का नाम हेमा रखा हुआ है, हेमा गैप है।
हाँ। अच्छा।
हेमा गैप के बीच भी आर्मी लगी हुई है, अपनी इंडियन आर्मी इस टाइम पक्का डिफेंस बने। और हम लोग तो आइस, जब पानी सर्दियों में नहीं मिलता तो हम लोग थोड़ा दूर जाके आइस का पतीला भरते थे और स्टोव पे गर्म करके वो ही पीना, वो ही खाना।
ठीक। जी जी। पापा, सबसे डिफिकल्ट आपकी ड्यूटी कहाँ पे रही?
हम्म सबसे डिफिकल्टी तो सिक्किम में रही। उसके बाद में हम लोग जब श्रीनगर में आए हैं, श्रीनगर में हम लोग
जी।
उग्रवादियों के साथ मुठभेड़ होना, अनंतनाग सिटी में रहे वहाँ सोपुर में रहे, वहाँ मुंडा देवसर में रहे, जहाँ भी उग्रवादियों का पता चलता था वहाँ जाते थे हम लोग।
जी। जी। जी।
मगर सबसे डिफ़िकल्टी हमने तब उठाई जब हम चौरानवे को पचानवे चलना था, तो हमारे ऊपर बारह बजे रात को हम लोग अनंतनाग सिटी से क्रॉस कर रहे थे।
जी।
फर्स्ट गाड़ी जो सी ओ की क्यू आर टी की गाड़ी थी वो लाल चौक पे थी, अनंतनाग सिटी में, डिस्ट्रिक्ट है और लास्ट गाड़ी पहलगाम को जो रोड जाता और सेकंड लास्ट गाड़ी मेरे पास थी बंटन मेरे साथ कैप्टन विर्क जी बैठे हुए थे
जी। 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 जी।
वो बोलने लगे गाड़ियाँ रुकी, कानवाई रुकी। बोले क्या हो गया? मैंने बोला फायर हो गया, और क्या होना है, श्रीनगर में होता क्या तो हम लोग गाड़ियों से मैसेज आ गया कि गाड़ियों से नीचे उतर दो साइड में खड़े
जी। जी, जी,
क्योंकि वो गाड़ियों के ऊपर भी अटैक कर सकते हैं अभी हम लोग अटैक करेंगे तो वो तो सिटी में है वो तो बेनजायज लोग भी मारे जाएंगे तो इसलिए आप सेफ रहो बाकी कुछ करने की जरूरत नहीं है, उनको फायरिंग करने की।
जी। जी, जी। जी,
तो हम लोगों ने चौरानवे का पचानवे जब चढ़ना था रात के बारह बजे अपने फ्रेंड लोगों को हैप्पी न्यू ईयर जो है ना वो फायर में ही दिया है, बोला है।
अच्छा।
फिर उसके बाद में हमारा कमांडिंग ऑफिसर था के एस समयाल, कुलवीर सिंह समयाल कर्नल के एस समयाल उसने आदेश दिया कि सभी फौज जो है पैदल निकले।
जी, जी। अच्छा।
गाड़ियाँ गाड़ियों के पास एक ड्राइवर, एक को ड्राइवर
जी,
दो आदमी रहेंगे एक गाड़ी के पास, बाकी लोग अंधेरे का फायदा लेके। वो कैप्टन बिर्क जी बाहर निकले, उसने एक टीम ली अपनी जितनी स्ट्रीट लाइटिंग लगी थी रोड पे सभी को अपने फायरिंग से उड़ा दी, अंधेरा कर दिया सिटी में।
जी, अच्छा।
क्यों नहीं तो लाइट का फायदा लेके हमारे को टारगेट कर सकते थे वो तो बिल्डिंग में बैठे हैं हम लोग तो रोड पे खड़े हैं।
राइट, जी,
तो हमने पहले क्या किया, कैप्टन बिर्क ने अपनी टीम लेके पूरी स्ट्रीट लाइटें जो है ना वो आउट की,
जी डार्क डार्क कर दिया पूरा
फायर करके उड़ा दी।
वाओ।
रोड पे जो स्ट्रीट लाइट उड़ा दी, अंधेरा कर दिया जैसे ये लाइट लगी है उसको गोली किया,
जी। मार दी, डार्कनेस कर दी पूरी जी, ब्लैकआउट
दहशन कर दी, ब्लैकआउट। फिर बाद में रात के डेढ़ बजे, डेढ़ दो बजे का टाइम होगा फौज तो पैदल निकल गई मगर हमको बोलने लगे लीडिंग गाड़ी लगाओ, लीडिंग गाड़ी लगाओ तो कोई बोल रहा मेरे को रास्ता मालूम नहीं है।
जी, जी, जी।
कैप्टन जी मेरे को बोलने लगे, बोलते अमर सिंह जी आपको रास्ता मालूम है? मैं कहा हाँ मालूम है बोला आप लीडिंग गाड़ी लगाओ।
जी।
मैंने बोला ठीक है सर, मैं लीडिंग गाड़ी लगाता हूँ।
जी।
मैं लीडिंग गाड़ी लगाई, बाकी गाड़ियाँ पीछे। हमारे साथ एक सूबेदार रमेश चंद साहब जो कि जम्मू के रहने वाले थे, उनको छोड़ दिया।
जी। जी।
और मेरे साथ एक को ड्राइवर हौलदार अमरजीत था उसका नाम, वो जमुना नगर जगाधरी का रहने वाला था, सरदार जी था, वो मेरे साथ था।
जी।
हम लोग जैसे ही बिना लाइट से गाड़ियां भगा के लेके गए, लाइट लाइट किसी गाड़ी के नहीं जली कि बिना लाइट से रोड पे गाड़ियां लेके भागना है, सिटी से बाहर निकलना है, सुबह देखेंगे क्या होता है।
जी। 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 क्या होता है? हाँ, हाँ।
तो चार बजे का टाइम था, वो गांव से घोड़े लेके लकड़ी लाद उसमें लोड करके घोड़ों के ऊपर लेके आ रहे थे। वो सिटी में बिक्री करने के लिए लाते ये मुसलमान लोग।
कौन? अच्छा।
वो जंगल से लकड़ी काट के ना घोड़ों के ऊपर लोड करके सिटी में सुबह चार बजे लेके आ रहे थे।
सुबह चार बजे ला रहे थे।
बहुत ज़्यादा घोड़े थे, कम से कम साठ सत्तर घोड़े थे।
अच्छा।
तो हम लोग गाड़ी तो बिना लाइट से भगा रहे हैं।
हाँ।
जैसे ही वो सिटी से बाहर एक नदी पड़ती थी छोटी सी, वो ब्रिज के ऊपर पहुंचे ना, वहाँ घोड़े आ रहे हैं, घोड़ों के गले में घुंघरू डाल रखे हैं, सन सन हो रहा है।
जी।
तो मेरे साथ जो आदमी बैठा था वो मेरे को बोलने लगा, हौलदार अमरजीत, बोला भैया अभी इन लोगों ने हमारी गाड़ियाँ रोक ली हैं, अभी ये हमको दहशत दहशत करेंगे।
जी। हम्म।
मैंने बोला यार कुछ नहीं होता। मैं नीचे उतरा, डंडा लिया, घोड़ों वालों के चूतर पे चार पांच डंडे दे दिए, तुम घोड़े साइड करो।
जी। <chuckles> जी।
उन्होंने घोड़े साइड करिए, हमने गाड़ियाँ भगा के सिटी से बाहर ले गए। वहाँ जाके हमारी आर्मी जो पैदल चल रही थी उनसे आगे जाके वहाँ एक सरदार लोगों का गांव पड़ता है, वहाँ से गांव से उस तरफ हमने खाली खेत पड़ते थे, वहाँ जाके गाड़ियाँ खड़ी की।
जी। जी।
फिर आर्मी हमारे आदमी आए, गाड़ियों में बैठे, हम लोग वहाँ कुकरनाग जगह पड़ती थी, जहाँ की जिस जहाँ का मेन उग्रवादी था अशरफ वानी, उसके गांव में रहे, जिसको अभी भी पाकिस्तान वाले बड़े हाईलाइट करते हैं अशरफ वानी को, वो पाकिस्तान वाले बहुत हाईलाइट करते हैं।
जी। अच्छा। जी। हाँ, हाँ, हाँ।
जब उनका गणतंत्र दिवस होता तो उसकी फोटो लगाते हैं अशरफ वानी की, उसके गांव में रहे थे।
अच्छा।
हाँ, कोकरनाग जगह पड़ती है, वहाँ से ये झेलम नदी निकलती है, काजी कुंड और इसके पास में झेलम नदी वगैरह निकलती है।
ओके। जी।
तो हम लोग वहाँ रहे। वैसे ही भी काफ़ी जगह में हमने तंगी उठाई, जैसे मिजोरम में उठाई, सिक्किम में उठाई, मगर ये जो था ना श्रीनगर का, श्रीनगर का टेररिस्ट के साथ जो ये था ना कि पता नहीं कब गोली आ जाएगी।
जी। जी।
जब हम सुबह निकले गाड़ी लेके, नाश्ता लेके निकले, पता शाम को वापस आएंगे कि नहीं आएंगे, क्या नहीं, कब मुठभेड़ हो जाएगी।
हाँ, हाँ, हाँ। जी, जी।
मगर हमारा यूनिट का कोई बाल बांका नहीं कर पाया।
जी।
हमने बहुत ज़्यादा उग्रवादी पकड़े, मारे भी, हमारी यूनिट का नुकसान नहीं हुआ, बिल्कुल हम सेफ आ गए। कहाँ पे?
जी।
बटोत में। बटोत से नीचे आ रहे थे तब हमारे को टास्क मिला कि आप डोडा में जाओ, पुल डो, डोडा डिस्ट्रिक्ट में।
जी।
वहाँ भी हमने जाके दहशत जमा दी
अच्छा।
उग्रवादियों के ऊपर या लोगों के ऊपर।
जी।
लास्ट टाइम पे हमारा एक साहब का वहाँ कैजुअलिटी हुआ।
जी।
वहाँ कैजुअलिटी कैसे हुआ? खेत थे, मक्की के खेत थे, वहाँ टेररिस्ट उग्रवादी तीन छुपे हुए थे।
जी। जी।
तो तीन पार्टी थी, एक सी ओ के साथ पार्टी थी, एक अर्जुन के साथ पार्टी थी, एक सूबेदार साहब के साथ पार्टी थी। वो पठानकोट का ही रहने वाला था, डाकी गांव का सरदार जी था, तरसेम सिंह था। वहाँ वो लड़कों ने बोला बोला साहब वो भाग रहे हैं, उग्रवादी हो सकते हैं।
जी।
वो बोला नहीं, हमको ये पहाड़ी के ऊपर का टास्क मिला हुआ है।
हम्म।
वहाँ वो जो गुज्जर बकरवाल बकरी चराते हैं उनके घर में हट बने होते हैं, वहाँ घुस गए।
हम्म।
वहाँ लड़कों ने कैप्चर कर लिए हट, तीन चार हट थे, वहाँ कैप्चर कर लिए।
जी।
तो सूबेदार साहब डर रहा था कि कर्नल साहब ऊपर पहुँच जाएंगे, अर्जुन साहब ऊपर पहुँच जाएंगे, मैं नीचे रहूँगा, मेरे को गाली देंगे।
हम्म हम्म हम्म।
वो बोला नहीं है, कोई नहीं है। वो हट के पास जाकर ऐसे करके देखने लगा ना, तो उग्रवादियों ने उसकी आंख में ए के फोर्टी सेवन का ब्रेस्ट दे दिया।
जी।
वो जैसे पीछे गिरा और उग्रवादी भागे, फिर मक्की के खेत में घुस जाएंगे, तो हमारे लड़कों ने दो को तो वहीं गिरा लिया, जो तीसरा था उसके भी गोली लग गया था टांग पे, वो मक्की के खेत में घुस गया और वहाँ से फायरिंग कर रहा था।
जी। जी। जी।
फिर उसको मक्की के खेत में ही हमने उसको नष्ट किया। फिर बाद में हमारा कर्नल कमांडिंग ऑफिसर पहुंचा, तो रमेश रमन साहब थे वो, समयाल साहब चेंज हो गए थे, रमेश रमन साहब थे बैंगलोर के, कर्नल रमेश रमन।
जी। जी।
तो वहाँ पहुँचे, रोने लगे, बोला मेरी यूनिट बिल्कुल सेफ जा रही थी और लास्ट में हमारा कैजुअलिटी हुआ। ये तो आर्मी का एक प्रोसीजर है, कैजुअलिटी होता रहता है, कैजुअलिटी करते रहते हैं। ये हमारा एक्सपीरियंस है। उसके बाद में हम लोग पठानकोट में आ गए। पठानकोट से मैं रिटायरमेंट ले लिया,
अच्छा, आपने रिटायरमेंट पठानकोट से लिया है?
पठानकोट से, सुजानपुर से।
सुजानपुर से। जी।
लास्ट यूनिट मेरी यहाँ पे।
यहाँ पे थी।
फिर वहाँ से मैंने नाइन्टी सेवन में मैं आया हूँ, नाइन्टी एट फरवरी को मैंने Birla Grasim industry for Birla enjoy joining कर ली।
सही।
हमारे एक जैक राइफल की एक ही बटालियन
जी।
क्योंकि उन्नीस जैक राइफल है, वो जब पचासी में रेज हुआ तो ब्लू स्टार के बाद जितनी भी रेजिमेंट थी वो मिक्स की थी।
जी। जी।
तो हमारी रेजिमेंट भी ब्लू स्टार के बाद पचासी में रेज हुई उन्नीस जैक राइफल।
जी। जी।
तो मैं पहले इलेवन जैक में था, इलेवन जैक से मैं उन्नीस जैक राइफल में चला गया। तो वहाँ हमारी रेजिमेंट में यूनिट में एक कंपनी डोगरों की थी जो कि हिमाचल, पंजाब और जम्मू के पाए जाते हैं, और एक कंपनी सिख लोगों की थी, सरदार लोगों की, जो कि हरियाणा, पंजाब के पाए जाते हैं, जम्मू के सरदार लोग भी हैं।
जी। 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 जी।
एक कंपनी हमारी डोगरों गोरखों की थी, प्योर गोरखा, चार्ली कंपनी जिसका नाम था, सी कंपनी, वह गोरखों की थी।
ठीक है।
और डेल्टा कंपनी हमारी मराठों की थी, महाराष्ट्र।
अच्छा।
और हेडक्वार्टर कंपनी में तो गोरखे, डोगरे, सरदार सभी मिक्स थे।
जी। जी, जी।
तो हमारी बटालियन में जब हमारी बटालियन रेज हुई तो हमारी बटालियन में जो डोगरे थे जय दुर्गे बोलते थे, सरदार ने बोलना सत श्री अकाल, गोरखों ने बोलना जय गोरखनाथ, मराठों ने बोलना छत्रपति शिवाजी महाराज हमारे commanding officer R S Sekhon, colonel R S Sekhon साहब थे।
जी। की जय। जी।
तो वो एक महीना देखते रहे, दो महीने देखते रहे, उन्होंने बोला यार ये तो पूरा झंझट है, डोगरा कंपनी में जाता हूँ तो बोल मुझे सलूट मारते हैं तो जय दुर्गे बोलते हैं, सरदार लोगों में कंपनी में जाता हूँ तो मेरे को सत श्री अकाल बोलते हैं, गोरखों में जाता हूँ तो गोरखनाथ की जय बोलते हैं, मराठों में जाता हूँ तो मेरे को शिवाजी छत्रपति शिवाजी महाराज की जय बोलते हैं।
जी। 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 जी।
तो क्यों नहीं एक कॉमन किया जाए।
जी।
तो हमारे ग्रुप की एक ही बटालियन है जो जिसका नाम है उन्नीस जैक राइफल।
जी।
वहाँ हमारी यूनिट का किसी भगवान का नाम नहीं, हम हम अपने ग्रुप को ही भगवान मानते हैं। हमारे बटालियन में जब किसी ऑफिसर को या किसी को सलूट देना या बोलना है तो हम बोलते हैं जय जैक साहब। हम अपने ग्रुप को भगवान मानते हैं, जो जिस ग्रुप में हमने नौकरी की है हमारी बटालियन उसी को भगवान मानती है।
जी।
जय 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 जय, कोई भी मिलेगा जय जय, तो हम जय जय का नारा दिया था, जय जय।
जय जय। मतलब जुनून भर गया आज तो पूरा।
और हाँ पूरा हम हमारा हाँ अभी भी हमारे रिटायरमेंट
मतलब ये सुन रहा हूँ मैं और सुनते ही मतलब मेरे को <laughs> गूज़बम्प्स आ रहे हैं।
हमारे हम हमारी यूनिट के अभी भी जो रिटायरमेंट लोग हैं ना, कभी फोन आता तो हमको राम राम या जय दुर्गे, जो रिटायरमेंट हुए हैं लड़के अभी भी मिलते हैं, वो अभी भी जय जय साहब बोलते हैं हमारे।
जी। जी। जी।
तो हमारी एक ही बटालियन थी उन्नीस जैक राइफल, जिसको हम लोग जय जय का नारा दिया। हम किसी भगवान को नहीं, किसी को उसको नहीं, हम अपने ग्रुप को ही भगवान मानते थे। तो chief of the army staff ने बोला था कि ये बटालियन उत्तम है। अभी हमारी बटालियन के जितने भी फाइल्स होते हैं, जितने भी डॉक्यूमेंट हैं, उसमें पहले उन्नीस जैक राइफल लिखते थे, मगर अभी उसके नाम जब से मिला हुआ हमारी बटालियन को उत्तम उन्नीस बोलते हैं अभी, उत्तम उन्नीस, क्योंकि जनरल साहब ने पूरे डिब के सामने हमारी बटालियन का नाम उत्तम लिया था, ये बटालियन उत्तम है।
उत्तम उन्नीस। ओके।
तो उस टाइम से अब तक चल रहा है उत्तम उन्नीस। हमारे जो ट्रैक सूट मिलते हैं
जी।
आल बटालियन के, उसके पीछे उन्नीस जैक राइफल नहीं लिखा होता, उत्तम उन्नीस लिखा होता। राम राम, जय हिंद, जय जैक।
जय Jack. Last but not the least, मैं आपसे एक और चीज़ पूछना चाहूँगा। एक्सपीरियंस जो मुठभेड़ में आप हो टेररिस्ट के साथ या कहीं किसी फाइट में हो आप किसी के साथ, आपको कुछ?
वो तो श्रीनगर में तो हम लोग टीम वर्क था हमारा। टीम वर्क में टेररिस्ट को जैसे हम मुंडा देवसर में वो छुपा हुआ था, अपने भाई की शादी में आया था, वहाँ का एरिया कमांडर था, उसको हमने बर्बाद किया।
जी। जी।
वो वहाँ से उन्हें हाइड आउट बना रखे थे खेत में, खेत से घर, घर से खेत, वहाँ हमारे साथ खेलता रहा वो। बाद में हमने उसको गुफा के अंदर ही मारा।
अच्छा। अच्छा, तो मतलब खेत में कैसे, मतलब खेत में गुफा कैसे?
हम्म घर से जो उसका किचन था, किचन से अंदर से गुफा बना रखी थी, वहाँ से खेत था मक्की का, वहाँ उसने एक बैंकर बना रखा था लड़ने के लिए।
जी। अच्छा।
वो क्या करता था, जैसे वो खेत से फायर आया तो आर्मी वाले खेत में जाते थे, वो अंदर अंदर से गुफा से घर में आ जाता था, वहाँ से फायरिंग शुरू कर देता था।
ओ। जी। और वो वहां से पीछे से।
फिर बाद में पता चला, फिर मिर्ची बहुत होती है श्रीनगर में, वो दुकान से दो बोरी मिर्ची की उठाई, वो गुफा में आग लगा के डाल दी, अंदर ग्रेनेड लूबिंग किए, फिर तीन आदमी थे, तीनों अंदर मरे वो।
जी। जी।
फिर उसके गांव का जो मुखिया था पहले उसको भेजा कि अंदर देखो, उनको बोलो सिलेंडर कर दो, वो गया, वो माना नहीं।
ओ।
फिर उसके बेटे को भेजा, उसकी फैमिली को भेजा, उसके फादर को भेजा, वो नहीं माना।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर बाद में उसको मारना ही पड़ा।
हम्म।
फिर वो गांव के लोगों को अंदर भेज के उनकी डेड बॉडी बाहर निकाली और उनके हथियार।
ग्रेनेड लूबिंग कर देते थे, पर ग्रेनेड लूबिंग किया, ग्रेनेड गाड़ी पे नहीं गिरा, साइड में गिर गया। जेकर गाड़ी में गिरता तो आदमी बर्बाद थे।
पंद्रह अगस्त का स्पेशल विद हमारे उत्तम नाइनटीन के फौजी हमारे पापा। जय हिंद पापा।
जय हिंद।
जय जय।
जय जय।